श्रीलंका और भारत के बीच तीन मैचों की सीरीज का तीसरा मैच पल्लेकेले में खेला जा रहा है। श्रीलंका के कप्तान ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी करने के लिए चुना। भले ही भारतीय टीम में बदलाव हुए हों, लेकिन sanju samson अभी भी प्लेइंग इलेवन में हैं। दुर्भाग्य से सैमसन लगातार दूसरे मैच में बिना कोई रन बनाए आउट हो गए। चौथी गेंद पर वे वनिंदु हसरंगा के हाथों कैच आउट हो गए। सैमसन के प्रशंसक उनके प्रदर्शन से निराश हैं, क्योंकि वे टीम में अपने मौकों का पूरा फायदा नहीं उठा पाए हैं। sanju samson ने लगातार दूसरी बार खेल में कोई रन नहीं बनाया। कुछ लोग इससे खुश नहीं हैं और उन्हें लगता है कि उन्हें खेलना छोड़ देना चाहिए। लोग तब खुश नहीं थे जब sanju samson लगातार दो मैचों में बिना कोई रन बनाए आउट हो गए। तीसरे मैच में उन्होंने अलग पोजीशन पर बल्लेबाजी की, लेकिन फिर भी रन नहीं बना पाए। कुछ लोगों का मानना है कि उन्हें क्रिकेट खेलना छोड़ देना चाहिए।